अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं Heena और welcome है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में फिर से एक टेस्टिमनी के साथ हाजिर हूं, एक न्यू टॉपिक के साथ। आज की ये टेस्टिमनी है मेरी पेशेंट सपना पुरी की, जो नासिक की रहने वाली है। पिछले पाँच सालों में इन्होंने काफ़ी इनफर्टिलिटी फेस किया, डॉक्टर्स को भी दिखाया, इलाज भी करवाया और आप यकीन नहीं मानेंगे पाँच से छः लाख रुपए भी खर्च किए, लेकिन फिर भी इनको प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हुई। अब आप कभी डॉक्टर्स के पास जाते हैं, रिपोर्ट्स करवाते हैं, डॉक्टर आपको ये बताते हैं कि आपको ये ये प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आप कंसीव नहीं कर पा रहे, तो ऐसे पेशेंट को एक संतुष्टि होती है कि शायद मेरी इस प्रॉब्लम की वजह से मुझे कंसीव नहीं हो रहा है और इसका ट्रीटमेंट अगर हम लेते हैं तो प्रेगनेंसी हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी रिपोर्ट सारी नॉर्मल है फिर भी प्रेगनेंसी नहीं हो रही है और आपकी शादी को पाँच साल हो गए हैं या दस साल हो गए, तो ये काफ़ी डिप्रेशन वाला मोमेंट होता है पेशेंट के लिए कि हम करें तो क्या करें, क्या ट्रीटमेंट लें। इसी तरीके से मेरी ये पेशेंट भी काफ़ी डिप्रेशन में चली गई थी। पाँच साल इनफर्टिलिटी इन्होंने फेस किया, पाँच साल में एक बार भी इनको प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हुई थी। इनकी सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल थी, डॉक्टर ने भी हाथ खड़े कर दिए थे कि हमें नहीं समझ में आ रहा आपको कहाँ प्रॉब्लम आ रही है, आप क्यों इनफर्टिलिटी फेस कर रहे हैं। डॉक्टर ने इनको लास्ट ऑप्शन आईवीएफ करवाने का दिया कि आप आईवीएफ करवा के देख सकते हैं, लेकिन उसमें भी कोई गारंटी नहीं है कि आपको प्रेगनेंसी ठहर जाएगी। 2020 में मेरी ये पेशेंट ने मेरे काफ़ी यूट्यूब वीडियोस देखे, काफ़ी मोटिवेट हुई और कुछ टिप्स भी फॉलो की, लेकिन वहाँ पे भी इनको सक्सेस नहीं मिली। 2020 में ही इन्होंने मुझे कंसल्ट किया एंड Telephonic Consultation के थ्रू मुझसे बात की, अपनी सारी प्रॉब्लम्स शेयर की और रिपोर्ट्स भी शेयर की। रिपोर्ट्स देखने के बाद मैंने भी इनको कंफर्म किया कि आपकी सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल है, लेकिन एग क्वालिटी थोड़ी अच्छी आपकी नहीं है एंड आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है जिसकी वजह से आप कंसीव नहीं कर पा रही हैं। इन दो चीज़ों के ऊपर हमने काम किया, इनका लाइफस्टाइल पूरा चेंज किया दोनों हस्बैंड वाइफ का, जिसको फॉलो करते हुए इन्होंने विद इन टू मंथ में गुड न्यूज़ दी। नाइन मंथ तक प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं आए और आफ्टर नाइन मंथ इन्होंने एक बेबी बॉय को जन्म दिया है, जिसकी इमेजेस आप देख सकते हैं। तो इनफर्टिलिटी के पीछे बहुत से कारण होते हैं। सौ में से चालीस प्रतिशत पेशेंट ऐसे होते हैं जिनकी रिपोर्ट सारी नॉर्मल होती है, फिर भी उनको प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो पाती है। तो ऐसे पेशेंट्स को क्या करना चाहिए, कैसे प्रेगनेंसी अचीव करनी चाहिए, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। सबसे पहले हम सपना पुरी की टेस्टिमनी सुन लेते हैं कि ये अपनी टेस्टिमनी आपके साथ कैसे शेयर करना चाहती हैं। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी।
सब रिपोर्ट नॉर्मल थे, कुछ नहीं हुआ था। मेरे हस्बैंड के भी रिपोर्ट नॉर्मल थे। फिर भी मुझे प्रेगनेंसी नहीं रुक रही थी। हमने मेरे शादी को पाँच साल कंप्लीट हो चुके हैं। प्लानिंग करने के बाद हमने ट्राई किया तो हमें मतलब प्रेगनेंसी मुझे रुक ही नहीं रही थी। फिर मैंने 2019 में Heena दीदी का चैनल देखा, फिर उसमें से मैंने कुछ टिप्स फॉलो किए, फिर भी मुझे कुछ रिज़ल्ट नहीं मिला। सो मैंने फिर Heena दीदी को कॉल किया, उनकी अपॉइंटमेंट ली, उन्होंने मुझे कुछ टिप्स दिए, वो मैंने फॉलो किया। विद इन अ टू मंथ मुझे कंसीव हो गया। अभी मेरा बेबी फोर मंथ का कंप्लीट है।
आप देख सकते हैं सपना पुरी ने कितनी ब्यूटीफुली अपनी टेस्टमनी आपके साथ शेयर की है। मेरी ये पेशेंट सपना पुरी नासिक की रहने वाली है, 28 इनकी एज है और 65 इनका वेट है। पिछले पाँच सालों से ये इनफर्टिलिटी फेस कर रही थी और हमारे ट्रीटमेंट के द्वारा दो महीने में इन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव की और 2021 में एक बेबी बॉय को जन्म दिया है। मैंने मेरी ये पेशेंट को क्या ट्रीटमेंट दिया सबसे पहले मैं आपको वो बताती हूँ। मॉर्निंग में मैंने इनको दालचीनी का पानी दिया सबसे पहले उठते ही, woman special drink, fertility massage, leg up the wall position, hair wash trick, ashwagandha with milk, thirty minute का एटलीस्ट योगा करने की सलाह दी और थर्टी मिनट वॉकिंग करने की सलाह दी ताकि इनका जो स्ट्रेस है वो रिलीज़ हो सके। हस्बैंड को केसरी कल्प च्यवनप्राश दिया। तो इन सारे ट्रीटमेंट को डाइट प्लान के साथ में फॉलो करते हुए सिर्फ दो महीने में ही मेरी ये पेशेंट ने कंसीव किया और उसका रिजल्ट अब आपके सामने है। अब हम बात करते हैं अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी क्या होता है। अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी यानी कि हस्बैंड और वाइफ दोनों की मेडिकल रिपोर्ट सारी नॉर्मल होती है, डॉक्टर्स ये फाइंड आउट नहीं कर पाते कि प्रॉब्लम किधर आ रही है, क्योंकि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तभी उस चीज़ के ऊपर काम किया जा सकता है ताकि आपको गर्भ प्रेगनेंसी रुक सके। लेकिन जहाँ पे आपकी सारी मेडिकल रिपोर्ट्स नॉर्मल आ रही है, आप लगातार ट्रीटमेंट ले रहे हैं, फिर भी प्रेगनेंसी नहीं हो रही है, तो डॉक्टर्स ऐसे केस को अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी बोलते हैं। ऐसे केसेस में बहुत से पेशेंट के पाँच पाँच छः छः आई यू आई आई वी एफ तक फेल हो जाते हैं, क्योंकि इसमें रीज़न फाइंड आउट नहीं होता कि क्या रीज़न है प्रेगनेंसी ना रुकने का। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम तो है लेकिन वो मेडिकल रिपोर्ट फाइंड आउट करके नहीं दे रही है। सबसे पहले अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी में जो प्रॉब्लम होती है वो है लो एग क्वालिटी, यानी अंडे की या तो क्वालिटी अच्छी नहीं होगी या तो स्पर्म की क्वालिटी अच्छी नहीं होगी, जिसकी वजह से इन दोनों का मिलन नहीं हो पा रहा है, यानी कि इन दोनों का फर्टिलाइजेशन नहीं हो पा रहा है। दूसरी चीज़ है बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेना।
भले ही आपको ऐसा लगता हो कि मैं स्ट्रेस नहीं लेती हूँ, लेकिन दिन भर में आप कोई ना कोई चीज़ को लेके स्ट्रेस लेते हैं या घूम फिर के आप बच्चे के बारे में ही सोचते हैं, या आप फिजिकल कांटेक्ट भी हस्बैंड के साथ इसलिए रखते हैं क्योंकि आपको बेबी प्लान करना है, तो इस वजह से भी प्रेगनेंसी कभी-कभी कंसीव नहीं हो पाती है, इवन दो सारे रिपोर्ट्स नॉर्मल होते हैं। थर्ड प्रॉब्लम है कि आपका लाइफस्टाइल अच्छा नहीं है, तो आपको लाइफस्टाइल अच्छा रखना है अगर आप प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहते हैं। अगर माँ हेल्दी होगी तो बच्चा भी हेल्दी होगा। तो इन तीन कारणों की वजह से अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी में प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो पाती है। अगर आप इन तीन चीज़ों के ऊपर काम करते हैं तो आप घर बैठे ही प्रेग्नेंट हो सकते हैं। आपको कोई भी इलाज की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ अपने माइंड को तैयार करना है कि आप भी प्रेग्नेंट हो सकते हैं। लाइफस्टाइल आपका अच्छा रखना है, डाइट अच्छी रखनी है, बाहर का जंक फूड फास्ट फूड पूरी तरीके से बंद कर देना है, चीनी का इंटेक कम कर देना है, पानी की मात्रा बॉडी में ज़्यादा कर देनी है और मेडिटेशन ज़रूर करना है ताकि स्ट्रेस निकल सके। योगा एटलीस्ट थर्टी मिनट के लिए करना चाहिए और थर्टी मिनट का वॉक भी करना चाहिए। और आपको जब आप फिजिकल कांटेक्ट में रहते हैं तो आप एक इंटरेस्ट के साथ फिजिकल कांटेक्ट में रहेंगे तो प्रेगनेंसी रुकने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो ऐसे पेशेंट को मैं सलाह देना चाहूँगी कि जब भी आपका ओवुलेशन डे आता है, इन दिनों पे आप बाहर घूमने के लिए चले जाइए, नया माहौल होगा, आप भी खुश रहेंगे, अच्छा एक कॉन्सेप्शन होगा जिससे प्रेगनेंसी रुकने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ऐसा आप दो से तीन साइकिल करके देखें, ज़रूर आपको डेफिनेटली प्रेगनेंसी रुक जाएगी। ऐसा मैंने बहुत से लोगों को सजेस्ट किया और उन्होंने अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी में कंसीव किया है। तो अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी का अगर किसी को प्रॉब्लम है, चाहे आपका पहला बच्चा हो या दूसरा बच्चा हो, तो आप लोगों को कोई इलाज करवाने की ज़रूरत नहीं है। दिमाग से स्ट्रेस को निकाल दीजिए, हेल्दी लाइफस्टाइल रखिए, खाने पीने के ऊपर ध्यान दीजिए, योगा प्राणायाम के ऊपर और वॉकिंग के ऊपर फोकस करिए और स्ट्रेस फ्री रह के रिलेशनशिप रखिए, आपको डेफिनेटली प्रेगनेंसी रुक जाएगी। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही में आप मेरा Heena health and Heena be healthy channel भी फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे आपको लेटेस्ट टिप्स एंड ट्रिक मिलती है। मेरा heena health एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको free diet chart, ovulation calculator and daily motivate रहने के लिए success story मिलती है। जिस तरीके से सपना पुरी ने मुझे कंसल्ट किया, अगर आप भी मुझे कंसल्ट करना चाहते हैं रिलेटेड टू योर फर्टिलिटी, तो आपकी स्क्रीन पे एक नंबर फ्लैश हो रहा है, सिंपली इसको सेव कर लीजिए एंड आप व्हाट्सअप करिए आई वांट अपॉइंटमेंट। आगे का प्रोसीजर मेरी टीम आपको गाइड करेगी। ध्यान रखिए ये व्हाट्सअप नंबर है, कॉलिंग नंबर नहीं है एंड ये एक पेड कंसल्टेशन है। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।